हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ चने की दाल की चटनी घर पर कैसे बनाएँ। तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बहुत इजी रेसिपी है गाइस, तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा और एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। इडली हो या डोसा, दोनों के साथ बहुत अच्छा लगता है। इसके लिए मैंने क्या किया, कढ़ाई ली है उसे हाई फ्लेम पे गरम कर दिया है। उसके बाद मैंने चने का दाल जो है इसके अंदर डाल दिया है। याद रखिएगा हाई फ्लेम में कढ़ाई को गर्म कीजिएगा, उसके बाद गाइस आपको फ्लेम कम कर देना है, मीडियम कर दीजिएगा, मतलब कि लो ही कर दीजिएगा, लो कर देना है और लो में इसे अच्छे से भूनते रहना है। अच्छे से कम से कम 10 से 12 मिनट तक इसे भूंजिए और भून जाएगा तो हल्का सा अगर आप चाह रहे हैं कि आपका फ्लेम काफ़ी कम है और काफ़ी टाइम लग रहा है तो आप मीडियम भी कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा गाइस, इसे चलाते ही रहिएगा, क्योंकि अगर आप चलाओगे नहीं तो ये जल जाएगा और जल जाएगा तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा और चटनी बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। तो आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी देर तक इसे अच्छे से भूंजा और जलने नहीं दिया और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ये हो गया है। और अब हम इसे फूलने को डाल देंगे एक से दो घंटे के लिए। इसे फूलने को डाल दीजिए। फूलने के बाद आपको क्या करना है, इसे पीस लेना है मिक्सिंग में। और भी कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं जिसमें जिस जो चीज़ें आपको ऐड करनी पड़ेगी। तो मैंने चने की दाल को अच्छे से धो भी लिया है फिर से, और इसमें हम लोग ऐड करेंगे हरी मिर्च तीन से चार। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो और भी आप मिर्ची ऐड कर सकते हैं इसमें। और ऐड करेंगे अदरक। तो ये चीज़ें मैंने आपको दिखा दी हैं। और लहसुन, इसमें हम गरी भी डालेंगे, उससे और भी अच्छा गाइस टेस्ट आ जाता है। ये तो मैंने आपको बता ही दिया, इसमें हरी मिर्च और मैंने गरी भी डाला है। ये सब मेरी मम्मी ने डाला है और मेरी मम्मी ने ही बनाया है। नमक भी हम इसी में ऐड कर देंगे अभी कि नमक भी इसमें अच्छे से मिल जाए। तो नमक आपको जितना स्वाद अनुसार डालना है आप डाल दीजिए। और हल्का सा इसमें हम पानी ऐड करेंगे। ज़्यादा भी पानी गाइस ऐड मत कीजिएगा, हल्का हल्का पानी ऐड कीजिएगा। तो मैंने इतना किया और बाद में भी आप चाहें तो इसमें पानी डाल सकते हैं। अगर पिस कर ये अच्छे से इसे पीस लीजिए, एकदम पतला गाइस पिस जाएगा, एकदम अच्छा और काफ़ी अच्छा टेस्ट करता है, बहुत अच्छा लगता है। इडली हो या डोसा, जो भी आप साउथ वाली साउथ फूड्स हैं उधर के चीज़ों में ये वाली चटनी काफ़ी यूज़ की जाती है और काफ़ी अच्छा भी लगता है, काफ़ी टेस्टी लगता है। और ये रेसिपी मेरी मम्मी ने बताया है, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो देखिए मेरी मम्मी ने फिर से पानी ऐड कर लिया। अगर पिस ना पाए तो आप फिर से भी पानी ऐड कर सकते हैं। और इसे एकदम पतला पीस लीजिएगा गाइस, और काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। तो एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। तो अब हम लोग का मिक्सचर है वो बन के तैयार है, जो कि आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से पतला ये मिक्सचर हो गया है।
तो अब हम इसे मिला ले रहे हैं हाथों से। अगर आपके पास कहीं स्पून है तो आप स्पून्स की हेल्प से भी मिला सकते हैं या तो आप अपने हाथ से भी मिला सकते हैं अगर आपका हाथ साफ़ है तो। तो हमने एक बार और पीस लिया है क्योंकि हल्का सा हमें लग रहा था कि हल्का सा और पीस लेना चाहिए जिससे ये और भी पतला हो जाए और भी अच्छा टेस्ट करे। तो हमने इसमें हल्का सा वाटर ऐड किया है। अब हमें चाहिए होगी दही। अगर आपके पास खट्टी सी दही है तो आप खट्टी सी दही ले लीजिए जो कि एकदम खट्टी होनी चाहिए क्योंकि खट्टी चटनी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आप देख सकते हैं मेरी मम्मी हाथों से दही को मिला ले रही है कि एकदम जो चटनी है वो बहुत अच्छा बने। तो हमने जो बैटर बनाया था मतलब कि चने के दाल का, उसको हमें दही में डाल देना है। नमक हम पहले ही डाल चुके हैं तो हमें नमक डालने की ज़रूरत नहीं है गाइस। अगर आप तब पर भी जाना चाहते, अगर आपका हल्का कमक कम नमक हो गया है तो आप ऐड कर सकते हैं। तो हमने इसे अच्छे से ऐड कर लिया। आप क्या कर सकते हो, अगर आपका नमक कम हो गया तो नमक डालकर और आप अच्छे से इसे फिर से मिक्सी मतलब जार में डालकर और पीस लीजिए तो फिर से नमक हो जाएगा, मतलब कि अगर आपका कम हो गया है तो। अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम लगाएंगे छेंक, मतलब कि जैसे हम लोग दाल बनाते हैं तो दाल को भी हम लोग छेंकते हैं, तो हम इसे छौंकेंगे। ठीक है गाइस, तो चलिए इसे छेंकते हैं। उससे पहले मैं आपको चटनी को दिखा देती हूँ, चटनी कैसा दिख रहा है, फुल इसका लुक। तो आप देख सकते हैं चटनी इतना भर के बनाई क्योंकि हम लोग के यहाँ डोसा बना था और डोसे के भी रेसिपी हम जल्दी ही वीडियो उसकी अपलोड कर देंगे यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए छेक लगाते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए। तो हमने एक कलछुल ले लिया है, उसे गर्म कर रहे हैं। तो एक कलछुल ले लीजिए, उसे एकदम हाई फ्लेम पे गर्म कीजिए। उसके बाद उसे उतार लीजिए नीचे और उसमें हल्की सी तिलहन जिसे हम मस्टर्ड कहते हैं वो और लाल मिर्च ऐड कर दीजिए। ठीक है गाइस, अभी हम तेल नहीं डालेंगे, बहुत पहले लोग पहले तेल ही डालते हैं। अब जब ये गर्म हो जाए तो इसमें तेल डाल दीजिए और आप देख सकते हैं तेल डालने के बाद हमें फिर से इसे उस पर रख देना है। जब तक ये जल ना जाए, जो हमने चीज़ें डाली हैं जैसे लाल मिर्च और तिलहन, ये जल ना जाए तब तक इसे ऊपर पकाते रहना है। जैसे ही ये जल जाएंगे, हल्के ब्लैक टाइप के हो जाएंगे गाइस, तो आपको इसे लेकर जिसमें भी आपने जिस चीज़ में चटनी रखी है उसमें डालकर उसे ढक दीजिएगा, जिस कारण आप पे कुछ कुछ ना पड़े। तो इस तरीके से डालिए और बर्तन से ढक दीजिए कि आपकी स्किन पे ना पड़े और, और आपकी त्वचा वचा पे मतलब कि ना पड़े, इसलिए आप ऐसे करके उसके बाद अच्छे से इसे मिला लीजिए। और ये चटनी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, हमने बनाया, बहुत अच्छा लगा, मेरी मम्मी का रेसिपी है ये, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये हम लोग का प्यारा सा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो गाइस हम लोग का उतना अच्छा किचन सेटअप नहीं है कि हम लोग अच्छे अच्छे बर्तन दिखाएं, हम लोग के यहाँ स्टील का ही बर्तन है और घर भी उतना अच्छा नहीं है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब। तो बाय गाइस, बाय।